इस वीडियो में आप इंटरफेस में फिल्ट्स कैसे डिक्लियर करते हैं यह पढ़िएगा अभी तक आप जो इंटरफेस में पढ़ें उसमें हम लोग केवल एबस्टेक्ट मेथड का यूज किये तो चलिए अब fields का use interface में कैसे करते हैं वो हम लोग देखते हैं interface में जब भी fields declare करना हो तो हम लोग static तथा final key का use करते हैं at least static तो जरूर होना चाहिए क्योंकि interface को हम लोग instantiate नहीं कर पाते हैं तथा final key का use हम लोग better readability के लिए करते हैं यदि आपको याद हो जो हम लोग पहले पढ़े थे कि static field को class के instance का जरूरत नहीं होता है लेकिन non-static fields को हमेशा ही class के instance का जरूरत होता है तो चलिए अब एक program देखते हैं तथा कैसे fields को interface में declare करते हैं ये समझते हैं तो चलिए अब इसमें हम लोग एक नया interface add करते हैं इसका नाम देखते हैं हम लोग phone handler इसमें जो extra code जो आया है इसको clear कर देते हैं और एक class में interface हम लोग बनाने जा रहे हैं और इसके अंदर में हम लोग ये code लिखेंगे तो यहां पर हम लोग दो यहां पर फिल्ड बनाया हैं और यहां ध्यान रखिएगा यहां पर हम लोग static final का use किये हैं उसके बाद यहां पर तीन हम लोग abstract method बनाया हैं पहला answer जिसमें कोई parameter नहीं है दूसरा forward जिसमें एक extension in type का parameter है और तिसरा take message जिसमें दो parameter है string type का message और recipient और अब चलिए हम लोग इस interface का use हम लोग किसी दूसरे class में में यूज़ करते हैं और यहां पर मेरा class एक declaring fields in interface नाम का class है इसमें main method है और यहां पर हम लोग चलिए इस interface को आप हम लोग use करते हैं case phone handler.local और इस पर हम लोग switch करते हैं यदि ऐसा है तो हम लोग यहां पर output करेंगे system.up.println और इसमें output करेंगे हम लोग dial 9 और अब दूसरा case हम लोग बनाते हैं इसको break कर देंगे case बनाते है phone handler.long distance यह दि रहेगा इस situation में हम लोग output करेंगे system.out.println और यहां पर देंगे dial 8 और फिर इसको break कर देंगे तो यहां पर हम लोग एक call बना है call में 1 डाले है और call पर switch करेगा यानि call में अभी 1 है phone handler.local जो है यहां पर इसमें मेरा क्या है local में 0 है और long distance में 1 है यानि यहां पर local में क्या होगा ? 0 है यहां पर काई call को यादी जिरो कर देंगे और जब हम इसको run कर आएंगे तो आप देख्सक्ते है नाइं आ रहा है ..क्योंकि जिरो में जो हैah local है औरronics are here जो जीरो हम लोग दिये हैं तो यह लोकल आ रहा है और इसमें लिखा हुआ है तो आप देख सकते हैं कि कैसे हम लोग यहां पर लोकल यहां पर एक फिल्ड बनाया है जो इंटरफेस में है और हमेशा ध्यान रखिएगा इसमें इने स्लाइज करना कोई वैल्यू एक तम जरू जो कि हम लोग यहां पर इंटरफेस में टिकलियर की हैं तो उमीद करते हैं कि आप फिल्ड का यूज इंटरफेस के अंदर कैसे करते हैं वो आप समझ क्या होंगे थैंक्यू